नमस्कार, आप देख रहे हैं target with Alok online institute. मैं हूं विवेक मिश्र। 8 PM News Bulletin में उन तमाम खबरों की चर्चा करेंगे जो आपके परीक्षाओं के लिहाज से महत्वपूर्ण हैं, लेकिन उसके पहले आज की हेडलाइंस पर एक नज़र। common eligibility TEST के लिए राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी के गठन को कैबिनेट से मिली मंजूरी। एसएससी, बैंक और रेलवे भर्ती परीक्षा को शुरुआत में किया जाएगा शामिल। मध्य प्रदेश उपचुनाव को लेकर शिवराज सरकार का बड़ा फैसला, कहा प्रदेश की सभी नौकरियां प्रदेश के मूल निवासियों के लिए होंगी आरक्षित। विपक्षी पार्टी कांग्रेस ने भी किया स्वागत। तो चलिए अब बड़ी खबरों के साथ आज के बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। कल यानी 19 अगस्त को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने साझा पात्रता परीक्षा आयोजित करने के लिए राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी या नेशनल रिक्रूटमेंट एजेंसी यानी एनआरए के गठन के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है। केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने यह जानकारी कल शाम प्रेस कॉन्फ्रेंस में दी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में संपन्न हुई केंद्रीय मंत्रिमंडल की बैठक में यह अहम फैसला लिया गया। फैसले के बाद प्रकाश जावड़ेकर ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि फिलहाल अभी युवाओं को नौकरियों के लिए अलग-अलग परीक्षाएं देनी पड़ती हैं। इस संदर्भ में श्री जावड़ेकर ने आगे कहा कि ऐसी परीक्षाओं के लिए अभी तकरीबन 20 भर्ती एजेंसियां हैं और युवाओं को परीक्षा देने के लिए अन्य स्थानों पर भी जाना पड़ता है। उन्होंने आगे कहा कि इस संदर्भ में परेशानियों को दूर करने के लिए लंबे समय से मांग की जा रही थी। इसी समस्या को देखते हुए केंद्रीय मंत्रिमंडल ने यह फैसला किया। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने इस फैसले को ऐतिहासिक बताते हुए कहा कि शुरुआत में तीन एजेंसियों की परीक्षाएं राष्ट्रीय भर्ती एजेंसी के दायरे में आएंगी। एक अधिकारी ने बताया कि शुरुआत में इसके दायरे में रेलवे भर्ती परीक्षा, बैंकों की भर्ती परीक्षा और कर्मचारी चयन आयोग आएंगे। इस परीक्षा में हासिल किए गए स्कोर तीन साल तक मान्य होंगे। परीक्षा आयोजित करने के लिए प्रत्येक जिले में कम से कम एक परीक्षा केंद्र भी स्थापित किया जाएगा। मध्य प्रदेश सरकार ने बड़ा फैसला करते हुए सूबे के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने वादा किया कि प्रदेश में सरकारी नौकरियों के लिए स्थानीय युवाओं को पहली प्राथमिकता दी जाएगी और इसके लिए हम आवश्यक कानूनी प्रावधान कर रहे हैं। उन्होंने आगे कहा कि प्रदेश के संसाधनों पर पहला हक राज्य के बच्चों का है। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश के युवाओं का भविष्य बेरोजगारी भत्ते की बैसाखी पर टिका रहे, यह हमारा लक्ष्य न कभी था और न ही है। जो प्रदेश का मूल निवासी है वही शासकीय नौकरियों में आकर प्रदेश का भविष्य संवारे, यही मेरा सपना है। मुख्यमंत्री ने स्वतंत्रता दिवस पर अपने भाषण में कहा था कि प्रदेश में भाजपा सरकार इस तरह की व्यवस्था बनाएगी जो स्थानीय निवासियों को उनकी दसवीं और बारहवीं के अंक के आधार पर रोजगार मुहैया कराएगी।
गौरतलब है कि इससे पहले मुख्यमंत्री ने कहा था कि सरकारी भर्तियों के लिए अभियान चलाया जाएगा। इतना ही नहीं, निजी क्षेत्रों में भी ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार उपलब्ध कराए जाएंगे, जिसमें दसवीं और बारहवीं के अंकों के आधार पर नियोजित किया जाएगा। मुख्यमंत्री की यह घोषणा काफ़ी अहम मानी जा रही है, क्योंकि अभी तक प्रदेश के बाहर से भी बड़ी संख्या में अभ्यर्थी आवेदन करते थे और चुने भी जाते थे। इस फैसले के बाद क्या व्यवस्था बनती है, यह देखना बाकी है। बड़ी बात यह रही कि विपक्षी पार्टी कांग्रेस ने भी सरकार के इस फैसले का स्वागत किया है। कांग्रेस मीडिया सेल के उपाध्यक्ष भूपेंद्र गुप्ता ने कहा कि जिस भी निर्णय में प्रदेश के बच्चों का हित छुपा है, कांग्रेस पार्टी उसका स्वागत करती है। वहीं दूसरी ओर नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान पर तंज कसते हुए कहा कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख में तो सभी के लिए नौकरियां हैं, लेकिन मध्य प्रदेश में सिर्फ राज्यों के लिए। इस पूरे घटनाक्रम को मध्य प्रदेश में होने वाले 27 सीटों के उपचुनाव से जोड़कर देखा जा रहा है। विशेषज्ञों की माने तो यह घोषणा उसी चुनाव को देखते हुए किया गया है। और अब अंत में कुछ अन्य महत्वपूर्ण खबरों पर एक नजर। हाल ही में कोविड 19 के मद्देनजर भारत के उपराष्ट्रपति ने इनोवेशन उपलब्धियों पर संस्थानों की Atal ranking, Atal rankings of institutions on innovation achievement यानी ARIT 2020 की घोषणा किया। इस रैंकिंग में बजट एवं फंडिंग, सपोर्ट, अवसंरचना और सुविधाएं, जागरूकता, विचार, सृजन और इनोवेशन जैसे सात मापदंडों को शामिल किया गया। इस रैंकिंग में आईआईटी मद्रास केंद्रीय विश्वविद्यालयों और तकनीकी संस्थानों में प्रथम स्थान पर रहा। वहीं दूसरे और तीसरे स्थान पर आईआईटी बॉम्बे और आईआईटी दिल्ली हैं। वहीं institute of chemical technology Mumbai को सरकार एवं सरकारी सहायता प्राप्त विश्वविद्यालयों के तहत शीर्ष स्थान मिला है। निजी विश्वविद्यालयों की श्रेणी में Kalinga institute of industrial technology Odisha को प्रथम स्थान मिला, जबकि दूसरे और तीसरे स्थान पर SRM institute of science and technology और वेल्लोर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी हैं। प्रधानमंत्री आज स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 के परिणामों की घोषणा करेंगे। यह देश के वार्षिक स्वच्छता सर्वेक्षण का पांचवां संस्करण है। स्वच्छ महोत्सव के नाम से आयोजित इस कार्यक्रम में शीर्ष प्रदर्शन करने वाले शहरों और राज्यों को कुल एक सौ उनतीस पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। यह विश्व का सबसे बड़ा स्वच्छ सर्वेक्षण होगा, जिसमें बयालीस सौ बयालीस शहरों, बासठ छावनी बोर्डों और बानवे गंगा तटीय शहरों की रैंकिंग किया गया है। साथ ही इस सर्वेक्षण में एक दशमलव आठ सात करोड़ नागरिकों की भागीदारी है। आपको बता दें कि भारत सरकार द्वारा स्वच्छ सर्वेक्षण की शुरुआत स्वच्छता मिशन में बड़ी संख्या में लोगों की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए किया गया था। साथ ही इसका उद्देश्य भारत के सबसे स्वच्छ शहर बने रहने की प्रतिस्पर्धा को बढ़ावा देना है। साल 2016 में तिहत्तर बड़े शहर, 2017 में चार सौ चौंतीस।
2018 में बयालीस और 2019 में बयालीस शहरों को शामिल किया गया था। साल 2019 का सर्वेक्षण रिकॉर्ड 28 दिन में पूरा किया गया था, जो पहला डिजिटल सर्वेक्षण था। हाल ही में मशहूर पत्रिका फॉर्चून ने विश्व की सबसे बड़ी कंपनियों की सूची फॉर्चून ग्लोबल 500 जारी की। इस सूची में अमेरिकी रिटेल कंपनी वॉलमार्ट को शीर्ष स्थान प्राप्त हुआ। इसके बाद तीन चीनी कंपनियों साइनोपेक समूह, स्टेट ग्रिड और चाइना नेशनल पेट्रोलियम का स्थान रहा। आपको बता दें कि इस सूची में शीर्ष 100 में शामिल होने वाली रिलायंस इंडस्ट्रीज भारत की एकमात्र कंपनी है। इसके बाद कुछ अन्य भारतीय कंपनियाँ शामिल की गईं, जिसमें इंडियन ऑयल एक सौ इक्यानवे, ऑयल एंड नेचुरल गैस एक सौ नब्बेवें, भारतीय स्टेट बैंक दो सौ इक्कीसवें, भारत पेट्रोलियम तीन सौ नौवें, टाटा मोटर्स तीन सौ सैंतीसवें और राजेश एक्सपोर्ट्स चार सौ बासठवें पायदान पर रहा। भारतीय मूल के चिकित्सक रवि सोलंकी को राष्ट्रीय स्वास्थ्य सेवा चैरिटी हीरोज के लिए एक सुरक्षित और पूरी तरह से काम करने वाली वेबसाइट बनाने में मदद करने के लिए उनके स्वैच्छिक काम के लिए सम्मानित किया गया। दरअसल रवि सोलंकी को महामारी सेवा के लिए यूके के royal academy of engineering president के विशेष पुरस्कारों के लिए 19 विजेताओं में से एक विजेता के तौर पर नामित किया गया। डॉक्टर सोलंकी न्यूरोडीजेनरेटिव रोगों पर काम कर रहे हैं। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन और एशियाई विकास बैंक ने संयुक्त रूप से tackling COVID 19 youth employment crisis in Asia and Pacific नाम से एक रिपोर्ट जारी की। इस रिपोर्ट की माने तो कोविड 19 के दौर में तकरीबन 41 लाख भारतीय युवाओं को अपनी नौकरी से हाथ धोना पड़ा। अंतर्राष्ट्रीय संगठनों द्वारा तैयार की गई रिपोर्ट कहती है कि एशिया और प्रशांत क्षेत्र के तेरह देशों में तकरीबन एक से डेढ़ करोड़ युवा अपनी नौकरी खो सकते हैं। रिपोर्ट के मुताबिक भारत में बेरोजगारी की दर बढ़कर बत्तीस दशमलव पाँच फीसदी हो गई है। हालाँकि इस क्षेत्र के सभी देशों में सर्वाधिक सैंतीस दशमलव आठ फीसदी बेरोजगारी श्रीलंका में है। 19 अगस्त को उत्तर प्रदेश सरकार ने इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण नीति की शुरुआत की है। इस नीति का उद्देश्य आने वाले पाँच सालों में तकरीबन चालीस हजार करोड़ रुपए का निवेश लाना है। इस नीति के जरिए बुंदेलखंड और पूर्वांचल को विकसित करने का लक्ष्य बनाया गया है। साथ ही इस नीति के माध्यम से उत्तर प्रदेश को एक वैश्विक इलेक्ट्रॉनिक्स हब बनाने की भी कोशिश की जाएगी। गौरतलब है कि उत्तर प्रदेश विनिर्माण नीति 2017 एक बड़ी सफलता थी और इसने निवेश और रोजगार के उद्देश्य को भी हासिल किया है।
इस नीति के जरिए पीएम मोदी के इलेक्ट्रॉनिक्स सामानों को शून्य आयात के दृष्टिकोण को भी प्राप्त करना है। इस नीति के जरिए सरकार इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण में एमएसएमई इकाइयों को बढ़ावा देगी। राज्य में तीन इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण क्लस्टर स्थापित किए जाएंगे। इसके अलावा निवेशक पंद्रह फीसदी की पूंजीगत सब्सिडी के लिए पात्र होंगे और एक हज़ार करोड़ रुपए से अधिक के निवेश के लिए दस प्रतिशत की अतिरिक्त पूंजी सब्सिडी भी दी जाएगी। गौरतलब है कि वर्तमान में राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स नीति 2019 राष्ट्रीय स्तर पर लागू हो रही है। यह नीति इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा प्रस्तावित की गई थी। kamala Harish को डेमोक्रेटिक पार्टी ने अपने उपराष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के रूप में चुना है। उम्मीदवारी स्वीकारने के साथ ही kamala Harish ने डोनाल्ड ट्रंप पर निशाना साधते हुए अपने एक भाषण में कहा कि ट्रंप एक असफल नेता और बीते चार साल में नेतृत्व करने में नाकाम रहे। kamala Harish का उपराष्ट्रपति पद का उम्मीदवार बनना भारत और अमेरिका के द्विपक्षीय संबंधों को भी प्रभावित कर सकता है। आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद 370 हटाए जाने के बाद kamala Harish का रुख भारत के विपरीत रहा था। kamala Harish अप्रवासन, शरणार्थियों और मुस्लिमों पर प्रतिबंध को लेकर डोनाल्ड ट्रंप के प्रशासन की नीतियों की आलोचक भी रही हैं। इसे एक पक्ष के रूप में देखा जा रहा है, लेकिन साल 2017 में उन्होंने एक ट्वीट करके भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का स्वागत भी किया था। फिलहाल 8 पीएम के इस न्यूज बुलेटिन में बस इतना ही। हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमको जरूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपनी तैयारी को एक नई दिशा देने के लिए जुड़े रहिए TARGET with Alok online institute से। मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।